हेलो फ्रेंड फेमस टीवी सीरियल तेरी मेरी डोरियों के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि गैरी और सीरत की शादी होने के बाद अब साहिबा उठाने वाली है एक बहुत ही बड़ा कदम क्योंकि उसे बचाना है अपना मौंगा हाउस जी हाँ दोस्तों अब शो के अपकमिंग ट्रैग में बाब देखेंगे वाले हैं कि गैरी और सीरत की शादी के बाद साहिबा उठाने वाली है एक बहुत ही बड़ा कदम जहां वो ये फैसला लेगी कि उसे अपने टैलेंट को इन चार दीवारियों में बंद करके नहीं रख जाए उसे अपनी पहचान बनानी ही है और दुनिया को दिखाना है तो वहीं साहिबा बरार मैंशन को छोड़ने से पहले अंगत से कहती है कि मैं अब फाइनली तुम्हें और तुम्हारे घर को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर जा रही हूँ अब तुम खुशी से अपने घर पर रहो तुम ही मेरी तरफ से कभी भी कोई भी परिशानी नहीं होगी वहीं अंगत साहिबा की बाते सुनके शौक रह जाता है और पूरी कोशिश करता है साहिबा को रोपने की लेकिन साहिबा अंगत की एक नहीं सुनती और कहती है कि मैं इस तरह से अपने हुनर अपन के सामने लाना है और अपनी अलग से पहचान बनानी है तो यहां मेरे सपने मेरे हुनर की कोई एहमियत नहीं है और ना कोई रखने वाला तुम्हारे घर में रहना मतलब अपनी पहचान को खो देना इसलिए मेरा यहां से जाना जरूरी है तो वहीं जब साहिबा घर से जा रह मिशन देता हूँ और दार जी और बाकी सबी घरवालों से मैं बात खुद ही कर लूँगा लेकिन तुम प्लीज बरार मैंशन को छोड़के मत जाओ वेल अब शो के अपकमिंग ट्रैक में ये देखना दिल्चस्प होगा कि जहां अंगद एक प्रॉमिस तो पहले से दार जी से कर चुगा है कि वो साहिबा को बाहर काम करने नहीं देगा और अब दूसरी तरफ अंगद साहिबा सही प्रॉमिस कर रहा है कि वो अपने वर्प को कंटिनू रख सकती है यहां रहके तो आखिर अब अंगद किसकी प्रामिस निभाएगा क्या अंगद अपने दार जी के फैसले के खिलाफ जाने वाला है या सहीबा को ही छोड़ना पड़ेगा बड़ार मेंशन तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या अंगद मनाले गादार जी को या अंगद की लाग कोशिशों के बावजूद भी रुक नहीं पाएगी सहीबा और घर छोड़कर चली जाएगी आप हमें कमन सेक्शन में कमन करके जरूर बताएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें